हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं APPLICATIONS OF DERIVATIVES EX6.2 के क्वेश्चन नंबर 12 से लेके 15 तक। उसमें जो है हम देखेंगे कि ये इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग फंक्शन है। तो क्वेश्चन नंबर 12 है, which of the following function are strictly decreasing on 0 to pi by two. तो इसमें ए है कॉस एक्स, बी है cos two x, C cos three x और डी है टेन एक्स। तो हम बारी बारी इनको करते हैं। पहले जो है ए को लेते हैं, इसमें कॉस एक्स जो है हमारे को फंक्शन दिया हुआ है और इसकी जो है देखना है कि ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है के नहीं है। तो फंक्शन को लिख लेते हैं f x is equal to cos x. अब जो है इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एफ डैश एक्स जो है वो माइनस के साइन एक्स के इक्वल हो जाएगा। अब हमारे को जो दिया हुआ है इसका ज़ीरो टू पाई बाई टू के बीच में इसको देखना है कि ये जो है डिक्रीजिंग है कि नहीं है, वो भी स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है कि नहीं है। तो यहाँ पर देखिए आप x जो है वो पाई बाई टू से तो छोटा है लेकिन ज़ीरो से बड़ा है, यानी कि ज़ीरो और पाई बाई टू के बीच में कोई जो है नंबर है। तो इस के अंदर हमारे को देखना है ज़ीरो टू पाई बाई टू के बीच में। तो इसमें अब हम देख रहे हैं कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन एक्स जो है वो पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव होगा और ज़ीरो पे जो है वो ज़ीरो होता है, लेकिन ज़ीरो क्योंकि इसमें इंक्लूड नहीं है तो ज़ीरो से बड़ा ही होगा। इसका मतलब माइनस के साइन एक्स जो है वो ज़ीरो के छोट जो है छोटा हो जाएगा क्योंकि साइन बदल गया। तो एफ एक्स जो है, क्योंकि ये माइनस के साइन एक्स यानी कि एफ डैश एक्स या एफ एक्स का डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो से छोटा है, इसलिए एफ एक्स जो है वो स्ट्रिक्टली जो है वो डिक्रीजिंग है। तो zero to pi by two जो है वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में। अब जो है कॉस टू एक्स के लिए चेक करते हैं, यानी कि बी को लेते हैं। तो यहाँ पर जो है एफ एक्स हमारे को दिया हुआ है, वो एफ एक्स जो है वो हमारे पास कॉस टू एक्स के इक्वल है। तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास x के रेस्पेक्ट में जब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं एफ एक्स को, तो हमारे पास कॉस टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन माइनस के साइन टू एक्स आएंगे और टू एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू आएगा। तो इस तरह से ये हो जाएगा माइनस के टू साइन टू एक्स, तो माइनस के two sine two times of negative sine of sine two x. तो ये आ गया हमारे पास। अब हमारे पास जो उन्होंने रेंज दी हुई है कि डोमेन है zero to pi by two, तो इसके अंदर x को हमारे को देखना है। तो x जो है पाई बाई टू से छोटा लेकिन ज़ीरो से बड़ा है, लेकिन हमारे को टू एक्स में देखना है, तो हम इसको पूरे को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो दो से मल्टीप्लाई कर देने से जो है ये चेंज हो जाएगा और x की जगह जो है टू एक्स आ जाएगा। तो ज़ीरो को डबल करेंगे ज़ीरो ही रहेगा, एक्स का टू एक्स हो गया और पाई बाई टू के पाई बन जाएंगे। तो इसका मतलब टू एक्स जो है पाई से लेके ज़ीरो के बीच में है, यानी कि फर्स्ट और सेकंड दोनों क्वाड्रेंट में। और हमें पता है कि साइन टू एक्स जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी पॉजिटिव होता है और सेकंड क्वाड्रेंट में भी पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी साइन पॉजिटिव है और सेकंड में भी पॉजिटिव है, यानी कि ज़ीरो से पाई तक के बीच में ये पॉजिटिव है और थर्ड और फोर्थ में नेगेटिव हो जाता है। तो हमारे को तो फर्स्ट और सेकंड से ही मतलब है। तो साइन टू एक्स जो है ग्रेटर देन ज़ीरो है और इक्वल टू ज़ीरो इसलिए नहीं है क्योंकि इस पर ज़ीरो जो है वो शामिल नहीं है। तो यहाँ पे अगर साइन टू एक्स ज़ीरो से बड़ा है तो माइनस के two times of sine two x zero से छोटे होंगे, तो इसका मतलब ज़ीरो से छोटा है तो कॉस टू एक्स जो है वो भी फंक्शन जो है वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन हुआ क्योंकि उसका डिफ्रेंशिएशन जो है वो ज़ीरो से छोटा है। तो इस तरह से जो है ए भी स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है और बी भी स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में। अब कॉस थ्री एक्स को देखते हैं। कॉस थ्री एक्स में को भी सेम उसी प्रोसीजर से करेंगे। एफ एक्स जो है वो कॉस थ्री एक्स के इक्वल है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं एक्स के रेस्पेक्ट में, तो हमारे पास एफ एक्स की जगह जो है एफ डैश एक्स जो आएगा डिफ्रेंशिएट करने से, और कॉस थ्री एक्स का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा माइनस के साइन थ्री एक्स, और फिर थ्री एक्स का करेंगे तो वो थ्री आ जाएगा। तो माइनस के थ्री थ्री माइनस के थ्री साइन थ्री एक्स जो है इसका डिफ्रेंशिएशन आ गया। अब हमारे को जो यहाँ पर x जो है वो ज़ीरो और पाई बाई टू के बीच में है, x की जो वैल्यू है वो ज़ीरो और पाई बाई टू के बीच में है, तो हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों साइड, मतलब ये तीनों को जो है थ्री तीनों टर्म्स को जीरो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो को थ्री से करेंगे ज़ीरो रहेगा, x जो है थ्री एक्स हो जाएगा और पाई बाई टू जो है थ्री पाई बाई टू हो जाएगा। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि थ्री एक्स जो है वो ज़ीरो और थ्री पाई बाई टू के बीच में आ रहा है, तो यानी कि फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन क्वाड्रेंट जो हैं इसमें आएंगे। तो तीन क्वाड्रेंट में इसको लेने का मतलब ये हुआ कि साइन जो है फर्स्ट और सेकंड में तो पॉजिटिव है, लेकिन थर्ड में वो क्या हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है। तो यहाँ पर ये दो पार्ट्स में बट जाएगा, एक तो ज़ीरो से लेके पाई तक का पॉजिटिव है और फिर पाई से लेके थ्री पाई बाय टू तक जो है ये नेगेटिव हो जाता है। इसीलिए दोनों को अलग अलग दो जो है इसके पार्ट बन गए, दोनों पे अलग अलग विचार करेंगे हम। तो यहाँ पे साइन थ्री एक्स जो है वो पॉजिटिव होगा यानी कि ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, जब कि जो थ्री एक्स जो है वो ज़ीरो से पाई के बीच में है, यानी कि फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में है। तो इस तरह से जो है हम देख रहे हैं क्योंकि इस इतना थ्री साइन थ्री एक्स अगर ज़ीरो से बड़ा है तो माइनस के थ्री से मल्टीप्लाई करने पे साइन जो है चेंज हो जाएगा, यानी कि minus three sine three x जो है लेस देन ज़ीरो हो जाएगा। इस तरह से एफ एक्स जो है वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो जाएगा। एफ एक्स जो है यहाँ पे स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो गया, लेकिन किस में हुआ, ज़ीरो टू पाई के बीच में। ज़ीरो टू पाई जो है वो है वो चेंज हो गया, ज़ीरो टू पाई वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो गया। लेकिन यहाँ पर हमारे को जो दिया हुआ है वो तो zero to pi by two है, तो हम ज़ीरो से जो है पाई तो नहीं लिख सकते, क्योंकि हमने इसको थ्री से जो है डिवाइड करना है। तो क्योंकि हमने पहले थ्री से मल्टीप्लाई किया, थ्री से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो को तो डिवाइड करेंगे ज़ीरो ही रहेगा, लेकिन पाई जो है पाई बाई थ्री हो जाएगा। इसका मतलब ज़ीरो से पाई बाई थ्री जो है ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हुआ। अब हम कह रहे हैं पाई से लेके थ्री पाई बाई टू तक जो है ये नेगेटिव होता है, तो थ्री एक्स जो है पाई से लेके three pi by two negative है, इसका मतलब साइन थ्री एक्स जो है वो लेस देन ज़ीरो है, तो माइनस के थ्री साइन थ्री एक्स जो है साइन थ्री एक्स का नेगेटिव होगा, लेकिन माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो पॉजिटिव हो जाएगा, यानी कि ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा। तो ग्रेटर देन ज़ीरो हो गया, इसका मतलब यहाँ पर जो है एफ एक्स जो है वो इंक्रीजिंग, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया। इसमें इस पोर्शन के अंदर जो है वो क्या हो जाएगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो जाएगा। तो पाई बाई जो है आपको पाई को थ्री से डिवाइड किया पाई बाई थ्री, और जो है आपका थ्री पाई बाई टू को थ्री से डिवाइड करेंगे तो पाई बाई टू हो गया, यानी कि पाई बाई थ्री से पाई बाई टू के बीच में एफ एक्स जो है वो, आ, वो क्या हो जाएगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो जाएगा। तो हम देख रहे हैं कि ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में एफ एक्स जो है कॉस थ्री एक्स के लिए ना तो, क्योंकि एक जैसा नहीं है, कभी स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है कभी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, इसका मतलब ये जो है neither strictly decreasing nor strictly increasing, तो ये है। तो इसका मतलब uh, जो है कॉस थ्री एक्स जो है neither strictly increasing nor strictly decreasing हुआ। अब टेन एक्स को भी चेक कर लेते हैं, तो एफ एक्स जो है वो टेन एक्स के इक्वल है, तो टेन एक्स ले लिया और इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो एफ डैश एक्स जो है वो सेक्स स्क्वायर जो आएगा एक्स आ जाएगा। अब क्योंकि सेक्स स्क्वायर इधर सेक के ऊपर स्क्वायर आ गया तो नेगेटिव हो तब भी पॉजिटिव हो, पॉजिटिव तो पॉजिटिव है ही, तो सेक्स स्क्वायर एक्स हमेशा पॉजिटिव रहेगा और फर्स्ट क्वाड्रेंट में वैसे भी पॉजिटिव होता है। तो एफ एक्स जो है ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया इस रेंज के अंदर ज़ीरो टू पाई के बीच में, तो इस डोमेन के अंदर ये इंक्रीजिंग हो गया। तो इस तरह से जो है अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। On which of the following interval in the function f given by fx is equal to x raised power 100 plus sin x minus 1 strictly decreasing. A जो है 0 to 1, B है pi by 2 to pi, C जो है 0 to pi by 2 और D जो है none of these. तो इन चारों के अंदर हमारे को देखना है कि ये फंक्शन एफ एक्स कि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग जो है किस इंटरवल के अंदर है। तो पहले जो है हम ए वाला इंटरवल ले लेते हैं ज़ीरो टू वन वाला। तो ज़ीरो टू वन वाले को पहले हम चेक करके देखते हैं। तो एफ एक्स जो है हमारे को दिया हुआ है वो सबके लिए कॉमन वही रहेगा, एक्स रेज पावर हंड्रेड प्लस में साइन एक्स माइनस के वन। तो ये एफ एक्स हमारे को दिया हुआ। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एफ डैश एक्स जो है हमारे पास आ जाएगा, वो एफ डैश एक्स होगा एक्स रेज पावर हंड्रेड का हो जाएगा hundred times of x raise power ninety nine और साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स हो जाएगा और माइनस वन का जीरो हो जाएगा, जिसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो एफ डैश एक्स हो गया hundred times of x raise power ninety nine plus में कॉस एक्स। अब ए को हम देखते हैं जो कि ज़ीरो टू वन है, तो इस के अंदर जो है इंटरवल में इसको देखेंगे कि ये किस तरह से स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है कि नहीं है। तो यहाँ पर जो है हम देख रहे हैं ज़ीरो टू वन में ये कैसा बिहेव कर रहा है। तो एक्स जो है वो क्योंकि ज़ीरो और इसमें और वन शामिल नहीं है, तो एक्स जो है वो ज़ीरो से बड़ा होगा, यानी कि एक्स पॉजिटिव है। और किसी भी पॉजिटिव नंबर की जो पावर ली जाएगी, पॉजिटिव पावर जो होगी वो जो है वो भी पॉजिटिव होगी। तो 100 times of x raise power 99 भी एक पॉजिटिव नंबर है, यानी कि ज़ीरो से बड़ा है। और कॉस एक्स जो है, कॉस एक्स जो है वन के ऊपर वो जो है ज़ीरो हो जाता है, बाकी सब में उसकी वैल्यू फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो है ज़ीरो टू पाई वन अगर हम के बीच में देखेंगे तो इसकी वैल्यू जो है वो क्या है ज़ीरो टू वन में ये भी जो है पॉजिटिव है, क्योंकि ज़ीरो टू वन रेडियन में अगर हम इसको देखते हैं कॉस को कि क्या आता है, तो इसके अंदर जो है आपको ये देखना पड़ेगा कि कॉस जो है ज़ीरो पे वन इसकी वैल्यू होती है और वन पे जो है ज़ीरो होती है। आ, लेकिन बीच में जो है इसके साइन भी बदल सकते हैं। तो रेडियंस में इसको देखते हैं तो ज़ीरो का रेडियन ज़ीरो होगा और वन रेडियन जो है 57 डिग्री के नियर अबाउट होता है। तो इस बीच में ज़ीरो टू फिफ्टी सेवन के बीच में कॉस जो है फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही है, तो इसका मतलब ये जो है पॉजिटिव है। तो इसकी वैल्यू पॉजिटिव आ गई। तो दोनों hundred times of x raise power ninety nine भी पॉजिटिव हुआ, कॉस एक्स भी पॉजिटिव है, इसका मतलब दोनों का सम पॉजिटिव हो गया। तो एफ डैश एक्स जो है ग्रेटर देन ज़ीरो है, इसका मतलब एफ एक्स जो है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है फर्स्ट वाले इंटरवल यानी कि ज़ीरो टू वन में। तो इसका मतलब ए ऑप्शन जो है वो सही नहीं है। अब बी को देखते हैं, बी में है पाई बाय टू से लेके पाई के बीच में इसको देखते हैं कि क्या ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है या इनमें से कोई सा भी नहीं है, ना स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ना स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। तो उसके लिए जो है हम इसको देखेंगे। तो अब जो है हमारे पास एफ एक्स तो वही है, एक्स की पावर हंड्रेड प्लस में साइन एक्स माइनस के वन, तो एफ एक्स वही है, तो उसका जो एफ डैश एक्स है वो क्या है, hundred times of x raise power ninety nine plus के कॉस एक्स। तो hundred x raise power ninety nine जो है उसको हमने देखना है, वो कि, किसमें देखना है, आ, उसको देखना था हमारे को पाई बाई टू से लेके पाई। तो पाई बाई टू का मतलब पाई अगर हम ट्वेंटी टू बाई सेवन लेते हैं तो पाई बाई टू हो गया इलेवन बाई सेवन और पाई जो है वो हो गया ट्वेंटी टू बाई सेवन। तो ये इलेवन बाई सेवन और ट्वेंटी टू बाई सेवन ये पाई बाई टू और पाई के रेस्पेक्टिवली वैल्यूज़ आ गई। अब इनके अंदर जो है आप इसको अगर रेडियंस में देखें तो ये 1.5 और दूसरे वाला 3.1 रेडियन के इक्वल है और इन दोनों में जो है इसकी वैल्यू हमारी ग्रेटर देन वन आती है। तो ये दोनों में इसकी वैल्यू ग्रेटर देन वन आएगी तो 1.5 और 3.1 में जो वैल्यू है इसकी एक्स की वैल्यू तो पॉजिटिव आ जाएगी। और कॉस के इस तरह से 100 टाइम्स ऑफ एक्स की पावर 99 वो जो है hundred time of a positive number, one से बड़े नंबर का जो भी नाइन्टी नाइन्थ पावर होगी वो भी एक पॉजिटिव ही होगी। तो हंड्रेड को अगर एक पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जो है एक ज़ीरो से बड़ा ही नंबर आएगा। तो ये जो है इसका मतलब ये हुआ कि ये कॉस एक्स जो है वो यहाँ पर जो अब कॉस एक्स को भी देख लेते हैं, पाई बाई टू से लेके पाई के बीच में है और पाई बाई टू से पाई के बीच में कॉस एक्स जो है उसकी वैल्यू किस तरह से होती है। तो यहाँ जो है आपको ये पता है कि कॉस एक्स जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट में है पाई बाई टू से पाई के बीच में, और सेकंड क्वाड्रेंट में उसकी वैल्यू जो होती है वो नेगेटिव होती है। तो इस तरह से लेकिन इसकी वैल्यू नेगेटिव हुई तो लेकिन हमारे पास जो 100 times of x raise power 99 है उसकी पावर 100 से भी ज़्यादा है और कॉस एक्स कभी भी जो है वो ज़ीरो और वन के बीच में ही उसकी वैल्यू होती है, माइनस के वन से लेके प्लस के वन तक ही वैल्यू होती है। तो नेगेटिव वैल्यू माइनस वन और जो है इसकी मैक्सिमम वैल्यू जो होगी वो ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि प्लस के वन तो इसमें हो नहीं सकती। तो माइनस वन मिनिमम जो है मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम ज़ीरो। तो अगर हंड्रेड से बड़े किसी नंबर में से अगर हम वन को सब्ट्रैक्ट या ऐड कर भी दें तो भी वो जो है वो पॉजिटिव नंबर ही रहेगा। इसका मतलब एफ एक्स जो है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है पाई बाई टू से लेके पाई के बीच में। उम्मीद है आप इसको समझ चुके होंगे। अब सी को देखते हैं कि ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट के बीच में इसकी वैल्यू क्या रहेगी। तो यहाँ पर जो है हमारे को पाई बाई टू जो है उसको अगर हम थ्री पाई को थ्री पॉइंट वन फोर लेते हैं तो टू से डिवाइड करने पर नियर अबाउट वन पॉइंट फाइव आता है, तो zero to one by one point five इसकी वैल्यू आती है। तो ज़ीरो क्योंकि शामिल नहीं है तो इसका मतलब एक पॉजिटिव नंबर ही है, और किसी भी पॉजिटिव नंबर की अगर हम नाइन्टी नाइन्थ पावर लेते हैं तो एक पॉजिटिव नंबर ही आएगा, और उसका पॉजिटिव नंबर आने की वजह से जो है ये फंक्शन जो है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस एक्स भी पॉजिटिव है तो दोनों ही पॉजिटिव नंबर आएंगे, यानी कि हंड्रेड है टाइम्स ऑफ एक्स की पावर नाइन्टी नाइन भी पॉजिटिव है और कॉस एक्स भी पॉजिटिव है, दोनों का सम भी जो है पॉजिटिव रहेगा। इसलिए एफ एक्स जो है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है zero to pi by two, यानी कि बी ऑप्शन भी गलत हुआ और सी ऑप्शन भी गलत हुआ। अब बचा क्या, नन ऑफ these. तो डी जो है नन ऑफ these हो गया, यानी कि ना तो ए है ना बी है ना सी है, इसका मतलब डी ऑप्शन करेक्ट हो गया, क्योंकि हमने देखना था इसमें कि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग कौन सा है, तो ना तो ए स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हुआ और ना ही जो है बी स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हुआ। तो इस तरह से क्योंकि वो भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, ए में भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, बी में भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है और सी में भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, तो डी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है कि इनमें से कोई भी स्ट्रिक्टली नहीं इंक्रीजिंग नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि find the least value of a such that the function f given by f x is equal to x square plus a x plus one is strictly increasing on one comma two, यानी कि वन और टू वाले इंटरवल में हमारे को देखना है जिसमें वन टू शामिल नहीं है, यानी कि वन और टू के बीच में देखना है कि ये जो है लीस्ट वैल्यू ए की क्या होगी कि ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग रहे। तो एफ एक्स जो है वो है x square plus a x plus k one. अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, एफ डैश एक्स हो गया और इधर एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन हो गया टू एक्स और ए एक्स का हो गया प्लस के ए। अब क्योंकि ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होना चाहिए तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग के लिए इसको क्या होना चाहिए कि ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए, यानी कि पॉजिटिव होना चाहिए, तो इस तरह से ये होना चाहिए। तो एफ एक्स जो है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है क्वेश्चन के हिसाब से, तो हमारे को जो है इसमें वन और टू के बीच में, तो इसको देखने के लिए हमने हमारे को स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बनाने के लिए ये देखेंगे कि एफ डैश एक्स जो है वो हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो होना होगा। तो ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, इसका मतलब जो एफ डैश एक्स जो कि टू एक्स प्लस ए के इक्वल है वो ज़ीरो से बड़ा है, यानी कि two x plus a is greater than zero, और किस इंटरवल में, वन से टू के बीच में, इसके अंदर जो है सभी x के लिए ये वैल्यू है। तो इसमें जो है ये लिख देते हैं और फिर जो है इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं two x plus a is greater than zero. इसीलिए क्या होगा, अब ऑन वन टू टू जो है, वन और टू के बीच में अब इस इंटरवल के लिए हमने देखा कि x जो है वो वन से तो बड़ा है लेकिन टू से छोटा है, यानी कि वन और टू के बीच में एक वैल्यू है। तो इसके अंदर जो है अगर हम इसको डबल करें, क्योंकि हमारे पास हमें टू एक्स चाहिए, तो दोनों सर दो से मल्टी सबको दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो टू एक्स जो है टू से बड़ा है लेकिन फोर से छोटा है, क्योंकि एक्स टू से छोटा है तो टू एक्स फोर से छोटा होगा, एक्स वन से बड़ा है तो टू से, टू एक्स जो है वो टू से बड़ा होगा। तो इस तरह से इसमें अब जो है ए सब में जोड़ देंगे तो a two plus a is greater than two x plus a और वो लेस देन जो है फोर प्लस ए हो गया। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो हमें क्योंकि लीस्ट वैल्यू निकालनी है, वो कह रहा है कि find the least value of a. तो इस लीस्ट वैल्यू क्या है इसमें ए टू प्लस ए है, टू एक्स प्लस ए की लीस्ट वैल्यू जो है वो क्या है टू प्लस ए, और मैक्सिमम वैल्यू जो है वो है फोर प्लस ए। तो हमारे को लीस्ट वैल्यू निकालने हैं, तो लीस्ट वैल्यू के लिए हमारे को सेलेक्ट कौन सा करना पड़ेगा, मिनिमम वैल्यू है एफ डैश एफ एक्स की वो टू प्लस ए है और maximum value four plus a है। तो एफ डैश एक्स क्योंकि ज़ीरो से बड़ा है और एक्स की सभी वैल्यूज़ के लिए वन से टू के बीच में जो इंटरवल दे रखा है, तो हमारे को यहाँ पर ये देखना है कि एफ डैश एक्स ज़ीरो से बड़ा है तो एफ डैश एक्स की दोनों वैल्यूज़ ही ज़ीरो से बड़ी होंगी, यानी कि टू प्लस ए भी ज़ीरो से बड़ा होगा और फोर प्लस ए भी ज़ीरो से बड़ा होगा। तो अगर हम इसको लेते हैं two plus a is greater than zero, तो ए जो है वो ग्रेटर देन माइनस टू होगा, और यहाँ पर जो है फोर प्लस ए अगर ज़ीरो से बड़ा है तो ए ग्रेटर देन होगा माइनस के फोर। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए की जो लीस्ट वैल्यू है फंक्शन की इसमें वन टू टू के रेंज वाले में, तो लीस्ट वैल्यू जो है वो ली जाएगी इस फंक्शन एफ एक्स के लिए, वो होगी माइनस के टू, तो माइनस टू के लिए ये लीस्ट वैल्यू देगा। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, let I be any interval disjoint from minus one to one, prove that the function f given by f x is equal to x plus one upon में x is strictly increasing on I. तो यहाँ पर आई जो है एक इंटरवल डिसजॉइंट है माइनस वन टू वन, तो इसमें माइनस वन वन जो है शामिल नहीं है। तो प्रूव करना है कि एफ फंक्शन जो है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। एफ एक्स जो दे रखा है वो है एक्स प्लस में वन अपॉन में एक्स। तो इसको जो है हम अगर सिंप्लीफाई करें तो ये हो जाता है x प्लस में x raise power minus one. तो अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये हो जाता है एफ डैश एक्स हो गया, एफ एक्स का डिफ्रेंशिएशन हो गया एफ डैश एक्स, तो एक्स का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा वन और एक्स की पावर माइनस वन को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस एक्स की पावर माइनस के टू आ जाएंगे, तो ये हो जाएगा वन माइनस में वन अपॉन में एक्स स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर अगर हम एलसीएम ले लेते हैं तो ये हमारे पास हो गया नीचे डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर, ऊपर हो गया एक्स स्क्वायर माइनस वन। इसके फैक्टर कर दो, एक्स स्क्वायर माइनस वन के फैक्टर करेंगे तो एक्स माइनस वन इंटू में एक्स प्लस वन इसके फैक्टर हो जाते हैं और नीचे डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर आ गया। तो ये जो है हमारे पास रिलेशन वन बन गया। अब हमारे को देखना है कि ये किस तरह से बिहेव करेगा। तो यहाँ पर हम देखें कि जो इसका यहाँ दिया हुआ है, इसका इंटरवल जो दिया हुआ है माइनस वन और वन के बीच में दिया हुआ है। तो x जो है या तो माइनस वन से जो है छोटा है या वन से बड़ा है। तो इस तरह से हमारे को देखना है कि x माइनस वन से तो जो है छोटा है या और या x जो है वन से बड़ा है, या फिर जो है x जो है for x less than minus one x is equal to minus two. अगर हमें माइनस वन से बड़ा लेना है, एक नंबर ले लिया हमने x is equal to minus two, तो अब इसमें अगर माइनस टू अगर हम रखते हैं तो first x minus one negative हो गया, x प्लस वन भी माइनस टू रखने से नेगेटिव हो गया, लेकिन नीचे डिनोमिनेटर पॉजिटिव रहेगा ना, क्योंकि नेगेटिव नंबर का स्क्वायर भी पॉजिटिव होता है। तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो गया, तो पॉजिटिव अपॉन में पॉजिटिव भी पॉजिटिव हुआ, तो इसका मतलब वो ज़ीरो से बड़ा होगा। तो एफ डैश एक्स जो है वो ज़ीरो से बड़ा होगा, यानी कि माइनस वन से छोटा अगर x होगा तो जो है एफ डैश पॉजिटिव आएगा, और x से एक्स वन से बड़ा लेंगे, बड़ा नंबर हमने मान लिया, ले लिया दो, तो एक से बड़ा नंबर दो ले लिया, तो उसमें अगर हम x माइनस वन में टू रखेंगे तो वो पॉजिटिव आएगा, और x प्लस वन में टू रखेंगे तो वो भी पॉजिटिव हो जाएगा, और नीचे जो है टू रखेंगे तो टू का स्क्वायर फोर, वो भी पॉजिटिव है। तो positive into positive positive upon में पॉजिटिव, जो कि पॉजिटिव है, यानी कि ग्रेटर देन ज़ीरो है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि दोनों ही कंडीशंस में जो x एफ डैश एक्स है वो पॉजिटिव आ रहा है, तो चाहे वो लेस देन माइनस वन हो या ग्रेटर देन वन हो। तो इस तरह से एफ डैश एक्स जो है, जो जीरो से बड़ा हो फॉर ऑल इंटरवल एक्स जो है वो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक कोई भी इंटरवल हो, उसके अंदर जो है हम इसको देख सकते हैं कि एफ एक्स जो है वो क्या है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। तो इस तरह से हमने जो है इसको प्रूव किया। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इसे लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। धन्यवाद।